सो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है देवेंद्र। जैसे आपको पता है कि पिछले वीडियो से हमने earning एप्लीकेशन बनाना स्टार्ट किया था और हमने वहां पे सीखा था कि आप किस प्रकार से स्प्लैश स्क्रीन को बना सकते हैं। बट आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप किस प्रकार से इंट्रो स्क्रीन को बना सकते हो आपके earning एप्लीकेशन के अंदर, और उसके साथ साथ मैं आपको सिखाऊंगा कि आप किस प्रकार से गूगल साइन इन के फीचर को ऐड कर सकते हो आपके एप्लीकेशन के अंदर। सो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि मैंने पहले से इस प्रोजेक्ट को बनाया हुआ है। सिर्फ मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप किस प्रकार से intro screen and Google sign in के फीचर को ऐड कर सकते हो। अगर आपको उसकी प्रोजेक्ट फाइल चाहिए होगी तो वो मिलेगी आपको इस वाली वेबसाइट के ऊपर। So without any do let's start today's video.
So so, दोस्तों, मैंने अभी earning का प्रोजेक्ट ओपन कर लिया है और वहाँ पे मैंने इंट्रो स्क्रीन ओपन कर लिए। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक वर्टिकल अरेंजमेंट लिए और वर्टिकल अरेंजमेंट के अंदर मैंने जो मेरे डिज़ाइन थी वो मैंने क्रिएट कर लिए किस इस प्रकार से। तो यहाँ पे मैंने एक बटन भी बनाया है। ये बटन मैंने कार्ड व्यू के हेल्प से बनाया हुआ है। सो आप देख सकते हो, अगर मैं इसको एक्सपांड करूँ इसकी इस प्रकार से मैंने इंट्रो अरेंजमेंट के अंदर कंपोनेंट्स को ड्रैग किया है। अगर आपको चाहिए तो आप वीडियो को पॉज करके कंपोनेंट्स को देख सकते हो। फिर बाद में मैंने नीचे गूगल साइन इन के अरेंजमेंट क्रिएट की, जिस यूजर को गूगल से साइन इन करना है तो वो कर सके। यहाँ पे मैंने एक लोडिंग अरेंजमेंट क्रिएट की थी। लोडिंग अरेंजमेंट के लिए मैंने एक वर्टिकल अरेंजमेंट ली थी और उसके अंदर मैंने सर्कुलर प्रोग्रेस बार डाला था। तो लोडिंग के अरेंजमेंट मैंने इसके लिए क्रिएट की कि let us suppose user Google sign in करना है, वहाँ पे एक एम्प्टी पॉज रहेगा। सो उस पॉज को फुलफिल करने के लिए हमें वहाँ पे लोडिंग शो करना है। सो इसलिए मैंने कस्टम लोडिंग की यहाँ पे अरेंजमेंट बनाई। अगर आपको चाहिए तो आप इनबिल्ट भी नोटिफिकेशन नोटिफायर कंपोनेंट की मदद से कर सकते हो, बट मैंने यहाँ पे एक लोडिंग की अरेंजमेंट बनाई। फिर बाद में मैंने यहाँ पे एक ब्यूटीफुल कंपोनेंट डाला। तो सो ए वाला कंपोनेंट मैंने मार्जिन और पेडिंग डालने के लिए किया है। फिर बाद में मैंने यहाँ पे एक टाइफन टूल का एक्सटेंशन लिया। इसका कुछ तो यूज नहीं है, अगर आपको चाहिए तो ड्रैग करो। सो टाइफन टूल का एक्सटेंशन का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। यहाँ पे आपको दो क्लॉक कंपोनेंट डालना है। सो क्लॉक कंपोनेंट आपको यहाँ पे सर्च करना है। ओके, सो यहाँ पे क्लॉक सर्च करने के बाद यहाँ पे आपको दो क्लॉक कंपोनेंट ड्रैग करने। सो देख सकते हो, सबसे पहला नाम रहेगा क्लॉक वन। टाइमर एनेबल को डिसेबल रखना है। टाइमर ऑलवेज फायर के चेकबॉक्स को भी आपको डिसेबल करना है। फिर बाद में यहाँ पे टाइमर इंटरवल में आपको यहाँ पे दस लिखना है। फिर बाद में यहाँ पे क्लॉक टू का कंपोनेंट आपने ड्रैग किया होगा, वहां पे भी आपको सेम चीज रखनी है। टाइम इंटरवल आप दस रखना है, टाइमर का एनेबिलिटी आपको ऑफ रखना है और टाइमर ऑलवेज फायर भी आपको ऑफ रखना है। फिर बाद में आपको यहाँ पे एयरटेबल का कंपोनेंट ड्रैग करना है। सो आपको सिर्फ यहाँ पे एयरटेबल सर्च कर लेना है और एयरटेबल सर्च कर लेने के बाद आपको इसको ड्रैग करना है। सो ड्रैग कर लेने के बाद आपको इसको रीनेम करना है एज अ यूजर्स बेस। अभी मेरा पहले से यहाँ पे यूजर बेस है तो इसलिए मैं क्या करता हूँ, इसको डिलीट करता हूँ। यहाँ पे यूजर बेस के अंदर आपको डिटेल्स देनी पड़ेगी। मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि आप किस प्रकार से ए पी आई की को जनरेट कर सकते हो, तो आप जाके पिछले वाला वीडियो देखो। तो मैं क्या करने वाला हूँ कि पिछले वीडियो में स्प्लैश स्क्रीन के अंदर जो मैंने ए पी आई की जनरेट की थी उस सेम ए पी आई की मैं all over the project use करूंगा। सो इंट्रो के अंदर यहाँ पे instead of A P I key token अभी डाल, क्योंकि अभी एयरटेबल ए पी आई की को डेप्रिशिएट करने वाला है फ्रॉम जनवरी टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर। फिर बाद में आपको बेस I D डालनी है। सो बेस I D डालने से पहले आपको यूजर का बेस क्रिएट करना है एयरटेबल के अंदर। सो यूजर के बेस को क्रिएट करने के लिए आपको ओपन करना आपका एयरटेबल का, का डैशबोर्ड और वहां पे आपको एक वर्कस्पेस बनानी है।
फिर बाद में आपको क्लिक करना है क्रिएट अ बेस के ऊपर। क्रिएट अ बेस के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक एम्प्टी बेस क्रिएट होगा। सो, आपको उसको नाम देना है, सेम नाम रखो जो मैं नाम दे रहा हूँ। अगर आप मुझे फॉलो कर रहे हो तो सारा चीज़ आप सेम करो। ओके, अगर डिजाइन आपका कुछ करना है तो आप कर सकते हो, बट सारे स्पेलिंग्स आपको सेम रखने। अगर आप नहीं डालोगे तो आपको लोडिंग का एरर आएगा, आप बोलोगे कि डाटा फेच नहीं हो रहा है, मेरा सिर्फ लोडिंग ही दिखा रहा है, मेरा डाटा सबमिट ही नहीं हो रहा है, मेरा डाटा ही नहीं मिल रहा है। सो करेक्ट वे में नहीं लिखा है, सो इसलिए आपको सेम स्पेलिंग लिखना है जो मैंने लिखा है। ओके, सो ए वाला चीज़ हो सकता है और इस वाली वजह से आपको एरर लोडिंग का इशू मिल सकता है। तो सबसे पहली वहां पे दिक्कत होगी कि आपने यहाँ पे सेल्स को एम्प्टी रखा रहेगा। सेल्स मतलब क्या है, यहाँ पे रो को हम सेल्स कहते हैं। ए टेबल के अंदर सारे रो को आपको क्लीन रखना है। सेकेंड, यहाँ पे लोडिंग का आपको इशू मिल रहा रहेगा कॉलम नेम की वजह से। अभी एक column name rough column name है, हम यहाँ पे यूजर्स बेस का कॉलम नेम सेम बनाएंगे तो आपको सेम चीजें यहाँ पे कॉपी करनी है। अगर मैंने यहाँ पे नेम लिखा है तो आपको भी नेम लिखना है। so, फिर उसके बाद थर्ड स्टेप हो सकती है आपकी बेस आईडी और ए पी आई की और टेबल नेम और व्यू टाइप आपने अच्छे से नहीं दिया होगा तो आपको ये भी चेक करना है। मैंने अभी आपको ए पी आई की के बारे में बताया, बेस आईडी के बारे में मैं आपको बताता हूँ। सो आपको यहाँ से यहाँ तक जो मिलती है उसे हम कहते हैं बेस आईडी। मैंने आपको पिछले वीडियो में भी बताया था। सो वो आपको यहाँ पे पेस्ट कर लेनी है। और सेकेंड वे है हेल्प में जाके आप कर सकते हो। सो मैंने पिछले वीडियो में बताया, सो मैं उसके बारे में फिर से नहीं बताऊंगा। फिर बाद में यहाँ पे आपको डालना है table name. So table name आपको यहाँ पे डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करने के बाद आपको ऐसा वाला कुछ दिखेगा और यहाँ पे टेबल नेम के जगह टेबल नेम पेस्ट कर दूंगा। व्यू टाइप में आपको ग्रिड व्यू भी रखना है, क्योंकि अगर आपने यहाँ पे व्यू में अगर कुछ अलग वाला चूज किया रहेगा तो वो वाला यहाँ पे आपको नेम देना पड़ेगा। ओके, तो चलिए हम यूजर का बेस यहाँ पे क्रिएट करते हैं। सो आपको सेम यहाँ पे क्रिएट करना है। सो जैसे मैंने बताया कि आपको एक भी रो एम्प्टी नहीं रखना है। सो यहाँ पे ए वाली रो को डिलीट कर दूंगा। सो डिलीट करने के लिए चेक बॉक्स को चेक करके राइट क्लिक करके डिलीट रिकॉर्ड कर दूंगा। सब तो सबसे पहले मेरा कॉलम नेम था नेम। सो मैं इसको डबल क्लिक करके कॉपी करूंगा और कॉपी करने के बाद मैं इसको पेस्ट कर दूंगा। सो जस्ट लाइक that मेरा सेकंड कॉलम था ईमेल। सो इसको कॉपी करके मैं यहाँ पे पेस्ट करूंगा और लॉन्ग टेक्स्ट पे सिलेक्ट करके मैं सिंगल लाइन टेक्स्ट को यहाँ पे स्विच कर दूंगा और यहाँ पे सेव बटन पे क्लिक करूंगा। सो आपको मैंने अगर यहाँ पे ईमेल लिखा है तो आपको भी यहाँ पे ईमेल ही लिखना है। अगर आप इसके जगह ईमेल आईडी रखोगे तो आप आपके एप्लीकेशन में लोडिंग का इश्यू मिल सकता है। ओके, फिर बाद में आपको यहाँ पे डबल क्लिक करना है पासवर्ड की जगह। और सो इस एडिटेबल बेस की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से जाके सिंपली मेरे जैसे कॉपी पेस्टिंग कर सकते हो। ओके, नोटिफिकेशन का या सो यहाँ पे देखो नोटिफिकेशन के अंदर आपको यहाँ पे लॉन्ग टेक्स्ट पे सिलेक्ट करना है और यहाँ पे क्रिएट फील्ड क्लिक करना है। फिर बाद में आपको चाहिए होगा रेफर एंटर और यहाँ पे ऐड पे क्लिक करके सिंगल लाइन टेक्स्ट पे सिलेक्ट करके आपको फील्ड नेम डालना है, refer enter create field. So ये हो गया आपका यूजर का बेस क्रिएट। फिर बाद में आपको यहाँ पे लगेगा एक फायरबेस ऑथेंटिकेशन का कंपोनेंट, तो वो आपको मिलेगा यहाँ पे। सो अगर आपको गूगल साइन इन का फीचर यहाँ पे ऐड करना है तो आपको फायरबेस ऑथेंटिकेशन का कंपोनेंट एंड फायरबेस कोर का कंपोनेंट यहाँ पे ड्रैग करना पड़ेगा। फिर बाद में आपको यहाँ पे ड्रैग करना है अल्फा डायलॉग। बट उससे पहले एक चीज़ मैं आपको बता दूँ, फायरबेस कोर वन के अंदर जाके आपको यूज जेसन फाइल यूज जेसन फाइल को टर्न ऑन करना है। आपके यहाँ पे अनचेक रहेगा, आपको यहाँ पे चेक करना है। ये चीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इस चीज़ के वजह से आपको गूगल साइन इन वर्क नहीं करेगा। फिर बाद में मैंने यहाँ पे एक अल्फा डायलॉग का एक्सटेंशन डाला है। सो अल्फा डायलॉग का एक्सटेंशन आपको कहाँ पे मिलेगा? सो अल्फा डायलॉग का एक्सटेंशन आपको इंपोर्ट करना पड़ेगा। अल्फा डायलॉग के एक्सटेंशन की भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। फिर बाद में आपको यहाँ पे मटेरियल स्नैक बार डालना है। बाद में मैंने यहाँ पे टाइनी डाटाबेस को ड्रैग किया है। टाइनी डाटाबेस को मैंने यहाँ पे ड्रैग किया है क्योंकि जब भी हम यूजर का डाटा यूजर के बेस के अंदर स्टोर करेंगे, उसके साथ साथ उसके फ़ोन के अंदर लोकल डाटाबेस के अंदर भी हम उसे स्टोर करेंगे। फिर बाद में मैंने यहाँ पे एक एनिमेशन का कंपोनेंट ड्रैग किया है, वो आपको मिलेगा यहाँ पे। फिर बाद में मैंने एक रैंडम जनरेटर एक्सटेंशन यहाँ पे इंपोर्ट कर लिया है। रैंडम जनरेटर की लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। फिर बाद में मैंने यहाँ पे वन सिग्नल पुश का यहाँ पे कंपोनेंट डाला, तो इनबिल्ट कंपोनेंट है इस बिल्डर के अंदर, सिर्फ आपको यहाँ पे होल्ड करके ड्रैग कर लेना है। सो, अभी मैं आपको बताता हूँ कि आपको app आईडी कहाँ पे मिलेगी। सो, आपको जाना है वन सिग्नल के अंदर और वन सिग्नल के अंदर जाने के बाद आपको प्रोजेक्ट बनाना है। आपको वन सिग्नल के ऊपर प्रोजेक्ट कैसे बनाना है उसके ऊपर बहुत सारे वीडियो यूट्यूब के ऊपर अवेलेबल मिलेंगे। जब आप प्रोजेक्ट क्रिएट करोगे तो आपको जाना है सेटिंग के ऊपर। सेटिंग के ऊपर क्लिक करने के बाद कीज एंड आईडीज के अंदर आपको यहाँ पे वन सिग्नल की app आईडी देखने के लिए मिलेगी। सो, आपको ये वाली app आईडी कॉपी करके आपको यहाँ पे पेस्ट कर लेनी है। सो, अभी मैंने आपको बताया था फायरबेस कोर वन के अंदर आपको यूज जेसन फाइल को चेक करना है। तो वहाँ पे आपको जेसन फाइल को चेक करने के बाद आपको जेसन फाइल यहाँ पे इंपोर्ट कर लेनी है। तो मैं आपको बताता हूँ वो कैसे। सो जेसन फाइल के लिए आपको क्या करना है, जाना है फायरबेस के ऊपर और यहाँ पे आपको ऐड प्रोजेक्ट पे क्लिक करना है। और ऐड प्रोजेक्ट पे ऊपर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे आपके प्रोजेक्ट का नाम डालना है। सो मैं आपको यहाँ पे डालूंगा earning app. फिर बाद में आपको कंटिन्यू बटन पे क्लिक करना है। कंटिन्यू बटन पे क्लिक करने के बाद आपको फिर से कंटिन्यू बटन पे क्लिक करना है। फिर बाद में सिलेक्ट एन अकाउंट पे क्लिक करके आपको जो भी डिफॉल्ट अकाउंट हो फायरबेस पे क्लिक करना है और फिर बाद में आपको क्रिएट प्रोजेक्ट करना है। फिर बाद में प्रोजेक्ट क्रिएट होने के बाद आपको कंटिन्यू बटन पे क्लिक करना है और कंटिन्यू बटन पे क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, आपको जाना है बिल्ड के अंदर और बिल्ड के अंदर जाने के बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना है रियल टाइम डाटाबेस के ऊपर। जब आप रियल टाइम डाटाबेस के ऊपर क्लिक करोगे आपको यहाँ पे क्रिएट डाटाबेस बटन के ऊपर क्लिक करना है। क्रिएट डाटाबेस बटन के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको नेक्स्ट क्लिक करना है और फिर बाद में आपको यहाँ पे स्टार्ट इन लॉक मोड को ही सिलेक्ट करके आपको यहाँ पे एनेबल बटन पे क्लिक करना है। फिर बाद में आपको जाना है यहाँ पे प्रोजेक्ट ओवरव्यू के ऊपर और यहाँ पे जाने के बाद आपको यहाँ पे Android के आइकन पे क्लिक करना है और यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको डालना पड़ेगा package name. So package name आपको कहाँ पे मिलेगा? सो आपको जाना है आपके बिल्डर के अंदर और बिल्डर के अंदर जाने के बाद आपको यहाँ पे सेटिंग्स के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे पैकेज नेम करके कुछ ना कुछ तो देखने के लिए मिलेगा। सो यहाँ पे अगर आपका पैकेज नेम यहाँ पे अगर एम्प्टी रहेगा तो आपको यहाँ पे पैकेज नेम डाल देना है। सो, ऐसा कुछ जरूरी नहीं कि आपका पैकेज नेम और मेरा पैकेज नेम यहाँ पे जरूरी हो। Package name should be unique. Okay, आपका पैकेज नेम यूनिक होना चाहिए।
ओके, सो इसलिए आपको आपका पैकेज नेम दूसरों से अलग लिखना है और पैकेज नेम का एक फॉर्मेट रहता है, आप यहाँ पे देख सकते हो इसके इनपुट फील्ड में लिखा है com dot niotron dot my first app. तो उसी तरीके से आपको भी आपके एप्लीकेशन के बारे में पैकेज नेम बनाना है। बट एक चीज़ ध्यान में रखो, यहाँ पे आपको पैकेज नेम बनाते वक्त स्पेस नहीं डालना है और स्पेस की जगह आपको वहाँ पे डॉट डालना है। ओके, फिर बाद में इसको मैं सिलेक्ट करके कॉपी करूंगा, कॉपी करने के बाद मैं इसको यहाँ पे पेस्ट करूंगा। फिर बाद में मैं यहाँ पे मेरे एप्लीकेशन का नाम डालूंगा। सो मेरे केस में यहाँ पे earning app है तो मैं यहाँ पे डालूंगा earning. फिर बाद में आपको यहाँ पे डालना है एस एच ए वन की। सो आपको कहाँ पे मिलेगी, सो आपको जाना है niotron के अंदर और फिर बाद में आपको यहाँ पे क्लिक करना है। सो यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको एस एच ए वन की आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेगी। कुछ यूजर के लिए एस एच ए वन की यहाँ पे एम्प्टी रहेगी। अगर आप फर्स्ट टाइम प्रोजेक्ट क्रिएट कर रहे हो न्यू ईमेल आईडी के ऊपर, तब आपको यहाँ पे एस एच ए वन की के अंदर एम्प्टी फील्ड देखने के लिए मिलेगी। तो उसलिए आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले आपको एप्लीकेशन को बिल्ड करना पड़ेगा। बिल्ड करने के बाद आपको रिफ्रेश करना पड़ेगा आपके बिल्डर को। फिर बाद में आपको यहाँ पे एस एच ए वन की देखने के लिए मिलेगी। फिर बाद में आपको यहाँ पे कॉपी पे क्लिक करना है और कॉपी पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे एस एच ए वन की को आपको यहाँ पे डाल देना है। फिर बाद में आपको यहाँ पे रजिस्टर app पे क्लिक करना है। रजिस्टर app पे क्लिक करने के बाद सो यहाँ पे आपकी जेसन फाइल अभी क्रिएट हो चुकी है। तो आपको क्या करना है, download Google service dot JSON पे आपको क्लिक करना है। आपकी Google service dot JSON file यहाँ पे डाउनलोड होगी। यहाँ पे और एक चीज ध्यान में रखो, अभी यहाँ पे देख सकते हो मेरी फाइल यहाँ पे Google service in bracket one dot JSON करके सेव हुई है, बट आपको डालते वक्त गूगल सर्विस डॉट जेसन करके ही डालना है। ओके, तो मैं क्या करूंगा, आपको यहाँ पे इसको रीनेम करके कुछ इस प्रकार से रखना पड़ेगा। सो मेरे को यहाँ से वन को रिमूव करना है और वन को रिमूव करने के बाद इस वाले फाइल को मुझे अपलोड करना है। और यहाँ पे एक बात ध्यान में रखो, ये वाला name Google service dot JSON और जो आपके सिस्टम में डाउनलोड हुआ होगा जेसन फाइल उसका नेम सेम होना चाहिए। अगर वो सेम नहीं रहेगा तो आपका फायरबेस ऑथेंटिकेशन यहाँ पे वर्क नहीं करेगा। ओके, सो इसलिए आपको niotron के अंदर जाना है और यहाँ पे आपको असेट के ऊपर क्लिक करना है। असेट के ऊपर क्लिक करने के बाद जो जेसन फाइल आपने डाउनलोड की थी उसको आपको असेट के अंदर इंपोर्ट कर लेनी है। इंपोर्ट कर लेने के बाद आपको यहाँ पे ओके बटन पे क्लिक करना है और ओके बटन पे क्लिक करने के बाद वो जेसन फाइल यहाँ पे इंपोर्ट हो जाएगी। ओके, फिर बाद में यहाँ पे आपको कैंसिल करना है और कैंसिल करने के बाद यहाँ पे आपका डिजाइनर का काम होता है खत्म। फिर बाद में अभी हम काम करेंगे ब्लॉक के ऊपर। सो अभी ब्लॉक के अंदर हमें सिर्फ गूगल साइन इन के ऊपर ही ब्लॉक कोडिंग करनी है। सो ब्लॉक कोडिंग करने के लिए आपको यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ब्लॉक प्लॉट यहाँ पे ओपन होगा। ब्लॉक प्लॉट ओपन होने के बाद सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं स्क्रीन इंट्रो इनिशियलाइज के ऊपर। जब भी स्क्रीन इनिशियलाइज होगी तब क्या होगा, सो मैंने यहाँ पे ये वाला ब्लॉक ट्रैक किया और फिर बाद में हमने क्या किया, यहाँ पे स्टेटस बार को किया व्हाइट। फिर बाद में मैंने यहाँ पे फायरबेस ऑथेंटिकेशन का कंपोनेंट यहाँ पे ड्रैग किया है। सो ये वाला कंपोनेंट आपको कहाँ पे मिलेगा, ये वाला कंपोनेंट मिलेगा फायरबेस ऑथेंटिकेशन के अंदर जाके।
यहाँ पे। ओके, सो यहाँ पे आपको ड्रैग कर लेना है। ड्रैग कर लेने के बाद यहाँ पे आपको इनपुट पूछ रहा है Firebase core. So Firebase core के अंदर आपको यहाँ पे फायरबेस कोर के ऊपर क्लिक करना है। ओके, ना कि फायरबेस ऑथेंटिकेशन के ऊपर, और ए वाला आपको ड्रैग करना है। ओके, ना कि ए वाला, ए वाला आपको ड्रैग नहीं करना है, आपको ए वाला ड्रैग करना है। यहाँ पे आप गलती कर सकते हो, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ बार बार। सो अभी मैं इसको डिलीट कर लेता हूँ और फिर बाद में मैंने यहाँ पे एक वेरिएबल बनाया। सो ये वेरिएबल मैंने क्यों बनाया? सो ये वेरिएबल मैंने बनाया क्योंकि यूज़र को हम welcome bonus दे सके। सो welcome bonus के लिए हम ए वाला कॉइन्स यहाँ पे यूज़ करेंगे। सो let us suppose आगे जाके आपको अपडेट लाना है और वहाँ पे अगर आपको welcome bonus को बढ़ाना है तो आप बार बार सर्च नहीं करते रहोगे, आप डायरेक्टली यहाँ से वेरिएबल से उसे चेंज कर सकते हो। सो इसलिए मैंने यहाँ पे उसका वेरिएबल बनाया था। फिर बाद में मैं आपको बता दूं यहाँ पे हमने इनिशियलाइज फायरबेस ऑथेंटिकेशन का कंपोनेंट क्यों ड्रैग किया है, क्योंकि हमें अभी गूगल साइन इन का फीचर डालना है और गूगल साइन इन का फीचर फायरबेस के बिना इम्पॉसिबल है। सो, इसलिए अगर हमें गूगल साइन इन का फीचर डालना है तो हमें यहाँ पे फायरबेस ऑथेंटिकेशन को ऑन करना पड़ेगा। सो, इसलिए फायरबेस ऑथेंटिकेशन को ऑन करने के लिए हमें फायरबेस कोर को इनिशियलाइज करना पड़ेगा, इसलिए हमने यहाँ पे ये वाला ब्लॉक यहाँ पे ड्रैग कर लिया है। तो यहाँ पे मैंने कुछ प्रोसीजर बनाए। तो सबसे पहला प्रोसीजर मैंने यहाँ पे बनाया लोडिंग का। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे प्रोसीजर पे क्लिक करना है और यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको ये वाला ड्रैग कर लेना है। ये वाला ड्रैग करने के बाद आपको यहाँ पे लोडिंग डालना है, जैसे मैंने डाला है। सो पहले से मैंने लोडिंग का यहाँ पे डाला है, सो इसलिए मैं सेम नेम यहाँ पे नहीं डालूंगा। फिर बाद में लोडिंग का प्रोसीजर मैं क्यों बना रहा हूँ, क्योंकि मुझे बार बार क्या करना है, एप्लीकेशन के अंदर लोडिंग शो करना है, इसलिए मैं लोडिंग का प्रोसीजर क्रिएट करूंगा। सो लोडिंग का प्रोसीजर यहाँ पे ड्रैग करने के बाद आपको लोडिंग के एनिमेशन को शो करना है। सो लोडिंग के एनिमेशन को शो करने के लिए हम अल्फा डायलॉग का एक्सटेंशन का यहाँ पे यूज करेंगे, इसलिए हमने अल्फा डायलॉग एक्सटेंशन को ड्रैग किया था हमारे डिजाइनर प्रॉपर्टी के अंदर। सो, यहाँ पे आपको अल्फा डायलॉग के ऊपर क्लिक करना है। अल्फा डायलॉग पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे क्रिएट डायलॉग का कंपोनेंट देखने के लिए मिलेगा और वो वाला कंपोनेंट आपको यहाँ पे ड्रैग करके ज्वाइन कर लेना है। सो, यहाँ पे ड्रैग कर लेने के बाद आपको लेआउट के अंदर लोडिंग का यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे आपको वो वाली चीज़ मिलेगी, आपको यहाँ पे ज्वाइन कर लेनी है। एक करने के बाद आपको कैंसिलेबल के अंदर फॉल्स करके रखना है। ओके, अभी मैं इसको डिलीट कर लेता हूँ। फिर बाद में आपको अल्फा डायलॉग के अंदर जाना पड़ेगा और आपको यहाँ पे शो ड्रैग को यहाँ पे ब्लॉक करके यहाँ पे ड्रॉप करना है। ओके, सो इसका मतलब क्या होगा, सबसे पहले ये जो लोडिंग की अरेंजमेंट हमने क्रिएट की थी सो उसका एक अल्फा डायलॉग क्रिएट होगा और जब भी अल्फा डायलॉग क्रिएट होने के बाद हमें क्या करना है, उसको शो करना है। सो अल्फा डायलॉग से लोडिंग पे क्लिक करें तो आप यहाँ पे देख सकते हो जो हमने लोडिंग की प्रोसीजर क्रिएट की थी तो हमें यहाँ पे देखने के लिए मिलेगी। सो तो अभी प्रोसीजर के ब्लॉक के बारे में जानने के बाद अभी हम जानते हैं कि किस प्रकार से हम गूगल साइन इन को ऐड कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, आपको डिजाइनर के अंदर जाके अपने गूगल साइन इन की यहाँ पे अरेंजमेंट की थी, बटन क्रिएट किया था, उसको आपको क्लिकेबिलिटी करनी है ऑन फुल क्लिकेबल। ओके, तो जब भी इस वाले बटन पे क्लिक करेगा तब हमें सारा खेल करना है, बट अगर आप उसको फुल क्लिकेबिलिटी ऑफ रखोगे तो कैसे ये सारा खेल होगा। तो सबसे पहले चीज ध्यान में रखो, जो बटन आप बनाओगे कि उसकी क्लिकेबिलिटी को करना है टर्न ऑन।
और जब भी यूजर उस बटन पे क्लिक करेगा तो सबसे पहले हमें क्या करना है, लोडिंग की प्रोसीजर शो करनी है। सो ये लोडिंग की प्रोसीजर आपको इस प्रोसीजर ब्लॉक के अंदर देखने के लिए मिलेगी। फिर बाद में मैंने यहाँ पे Firebase authentication Google login client I D ये वाला ब्लॉक यहाँ पे ड्रॉप किया। ये वाला ब्लॉक आपको कहाँ पे मिलेगा? सो ये वाला ब्लॉक आपको मिलेगा फायरबेस ऑथेंटिकेशन के अंदर। सो ये वाला ब्लॉक आपको यहाँ पे ड्रैग करना है। फिर बाद में आपको यहाँ पे चाहिए होगी client I D. So client I D आपको कहाँ पे मिलेगी? सो आपको इसके लिए जाना पड़ेगा फायरबेस के अंदर और फायरबेस के अंदर जाने के बाद आपको क्लिक करना पड़ेगा बिल्ड के ऊपर। बिल्ड के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको जाना है ऑथेंटिकेशन के ऊपर। सो ऑथेंटिकेशन के ऊपर जाने के बाद आपको क्लिक करना पड़ेगा साइन इन मेथड के ऊपर। साइन इन मेथड पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना पड़ेगा गूगल। गूगल सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे उसको करना पड़ेगा एनेबल और उसको एनेबल करने के बाद यहाँ पे आपको सपोर्ट ईमेल आईडी यहाँ पे देनी पड़ेगी। सो आपको यहाँ पे क्लिक करने के बाद जो भी ईमेल यहाँ पे शो कर रहा है उसको आपको सिलेक्ट कर लेना है और सिलेक्ट कर लेने के बाद यहाँ पे आपको सेव बटन पे क्लिक करना है। तब आपकी यहाँ पे सपोर्ट ईमेल आईडी अपडेट होगी और फिर बाद में आपको यहाँ पे डन बटन पे क्लिक करना है और डन बटन पे क्लिक करने के बाद फिर से आपको यहाँ पे एडिट वाले बटन पे क्लिक करना है। एडिट वाले बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे नीचे आपको ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा web S D K configuration. So वहाँ पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको मिलेगी क्लाइंट आईडी। सो आपको इसको कॉपी कर लेना है और कॉपी कर लेने के बाद आपको उसको पेस्ट कर लेना है। फिर बाद में यहाँ पे मैंने ब्लॉक ड्रैग किया था when Firebase authentication error occur. So ये वाला ब्लॉक आपको कहाँ पे देखने के लिए मिलेगा? सो ये वाला ब्लॉक आपको मिलेगा यहाँ पे। इसके अंदर आप जाने के बाद यहाँ पे आपको ब्लॉक मिलेगा फायरबेस एरर अकर। अगर आपको चाहिए तो आप सिंपली यहाँ पे सर्च करके भी डायरेक्टली उसको ड्रैग कर सकते हो किस इस प्रकार से। अगर आपको फास्ट ब्लॉक कोडिंग करनी है तो आप डायरेक्टली यहाँ पे सर्च करके भी इसको कर सकते हो। एग्जाम्पल लेटर सपोज मुझे एरर अकर का ब्लॉक चाहिए तो मैं डायरेक्ट यहाँ पे एरर अकर लिखूंगा और एरर लिखने के बाद मुझे यहाँ पे सजेशन मिलेगा और उस वाले ब्लॉक पे क्लिक करने के बाद मुझे यहाँ पे वो वाला ब्लॉक यहाँ पे ड्रैग हुआ देखने के लिए मिलेगा। सो, इस प्रकार से आप app कोडिंग की प्रोडक्टिविटी इंक्रीज कर सकते हो। फिर बाद में मैंने यहाँ पे सबसे पहले क्या किया, गूगल के वो बटन पे क्लिक करेगा तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, फायरबेस ऑथेंटिकेशन की क्लाइंट आईडी से उसे कनेक्ट करेंगे और क्लाइंट आईडी से कनेक्ट करने के बाद मैं सबसे पहले चेक करूंगा अगर एरर मिलता है तो क्या करूंगा, मैं यहाँ पे उसको डिसमिस करूंगा जो लोडिंग हमने शो की थी। फिर बाद में मैं यहाँ पे स्नैक बार शो कर रहा हूँ क्योंकि मुझे पॉपअप भी शो करना है कि कॉन्टैक्ट एडमिन करके, तो इसलिए मैंने स्नैक बार प्रोसीजर को यहाँ पे कॉल किया। आप डायरेक्टली यहाँ पे कॉन्टैक्ट एडमिन लिख सकते हो, बट मैंने क्या किया कि मुझे एरर मैसेज भी चाहिए। आप क्या कर सकते हो, डायरेक्टली यहाँ पे एरर मैसेज को ब्लॉक भी यहाँ पे ड्रैग कर सकते हो। ओके, फिर बाद में मैंने क्या किया, अगर Firebase authentication fail to initialize होगा तो इसका ब्लॉक मुझे कहाँ पे मिलेगा, इसका ब्लॉक मुझे फायरबेस ऑथेंटिकेशन के कंपोनेंट के अंदर यहाँ पे मिलेगा। अगर इनिशियलाइजेशन फेल होता है तब हम क्या करेंगे, जो लोडिंग प्रोग्रेस हमने ऑन किया था उसको हम करेंगे डिसमिस और फिर बाद में फिर से हम यहाँ पे स्नैक बार को शो करेंगे। सो, फिर बाद में मैंने यहाँ पे चार वेरिएबल क्रिएट किए। तो वेरिएबल कैसे क्रिएट किए, सबसे पहले आपको वेरिएबल पे क्लिक करना है। वेरिएबल पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से ये वाली चीज़ ड्रॉप करनी है और ये वाली चीज़ ड्रॉप करने के बाद आपको यहाँ पे टेक्स्ट में जाके इस वाली चीज़ को ड्रॉप कर लेना है। तो इसका नाम आपको देना ईमेल।
सो जस्ट लाइक that आपको email, display name, password and refer code के लिए वेरिएबल बना लेना है। सो, ऊपर जो वेरिएबल बनाए है उसके बारे में हम थोड़े देर में बात करेंगे जब यहाँ पे हम नीचे आएंगे। तो जब भी गूगल साइन इन सक्सेस करेगा तब क्या होगा, एक तो Google sign in success, so यहाँ पे वो ब्लॉक है, और दूसरा Google sign in failed. So failed के बारे में हमें पता चलेगा through error occurred block. Failed का ब्लॉक यहाँ पे मत यूज करो, अगर सक्सेस भी होता है तब भी आपका एप्लीकेशन फेल फेल बताएगा। तो इसलिए अभी आपको क्या करना है, गूगल साइन इन सक्सेस का ब्लॉक आपको यहाँ पे ड्रैग करना है। सो ये वाला ब्लॉक आपको फायरबेस ऑथेंटिकेशन के अंदर मिलेगा। नीचे स्क्रॉल करोगे तो नीचे स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा गूगल साइन इन सक्सेस। अगर आप गूगल साइन इन फेल्ड का ब्लॉक यूज करते हो तो आपको सक्सेस होते हुए भी आपको फेल्ड का यहाँ पे पॉपअप दिखेगा, नोटिफाई नोटिफिकेशन दिखेगा। I don't know why. तो इसलिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि गूगल साइन इन फेल्ड का यहाँ पे मत यूज करो। तो गूगल साइन इन सक्सेस का आपको ब्लॉक यहाँ पे ड्रॉप कर लेना है। सो यहाँ पे ड्रॉप कर लेने के बाद सबसे पहले आपको क्या करना है, तो सबसे पहले आपको यहाँ पे लोडिंग चलानी है। तो सबसे पहले जब भी यूजर ईमेल पिक करेगा, तो जब भी वो गूगल अकाउंट सिलेक्ट करेगा, सो गूगल अकाउंट सिलेक्ट कर लेने के बाद फिर बाद में हमें यहाँ पे ईमेल आईडी मिलेगी, उसका डिस्प्ले नेम मिलेगा, उसका फोटो you R L मिलेगा, उसकी यू I D मिलेगी और ये वाले वेरिएबल मिलेगी। तो अभी जब भी गूगल साइन इन सक्सेस होगा तब हमें उसकी ईमेल आईडी मिलेगी। तब अभी हम क्या चेक करेंगे, उसकी ईमेल आईडी हमारे डाटाबेस के अंदर, मतलब एयरटेबल डाटाबेस के अंदर है या नहीं। अगर डाटाबेस के अंदर उसकी ईमेल आईडी पहले से ही रहेगी, मतलब यूजर ने रजिस्टर किया है, तो क्या करें, हम क्या करेंगे, उसको लॉगिन करेंगे। अगर नहीं है तो हम उसे रजिस्टर करेंगे। तो इसलिए मैं क्या करूंगा, सबसे पहले ईमेल के वेरिएबल के अंदर ईमेल का जो वेरिएबल मैंने यहाँ पे क्रिएट किया था उसको यहाँ पे ड्रॉप करूंगा और यहाँ पे ए वाला वेरिएबल यहाँ पे ज्वाइन कर दूंगा। So just like that display name के लिए, पासवर्ड के लिए मैं यहाँ पे करूंगा। सो, आपको मैं बता दूं, यहाँ पे मैंने सात वेरिएबल क्रिएट किए। सो, आपको ऐसा वेरिएबल बनाने के लिए आपको वेरिएबल पे क्लिक करना है, यहाँ पे क्रिएट एम्प्टी लिस्ट का ब्लॉक यहाँ पे ड्रॉप कर लेना है। किस इस प्रकार से आप ऐसा ब्लॉक बना सकते हो, सेम ब्लॉक यहाँ से यहाँ तक आपको बना लेना है और फिर बाद में आपको एक इंडेक्स वेरिएबल लेना है और यहाँ पे आपको ये वाला ब्लॉक यहाँ पे ड्रॉप कर लेना है। So once you done with that, then आपको क्या करना है, name from database, email from database, password from database, refer code from database, status from database, इस सब को हमें फिर से एम्प्टी करना है। ओके, सेम ब्लॉक आप भी कोड करके रखो, मैं इसके बारे में मैं आपको आगे जाके समझाऊंगा। फिर बाद में मैंने यहाँ पे क्या किया, जो हमने एयरटेबल डाटाबेस ड्रैग किया था यूजर बेस का, ओके, उस पर क्लिक करूंगा। उस पर क्लिक करने के बाद गेट कॉलम के ब्लॉक को यहाँ पे ड्रॉप करूंगा। सो गेट कॉलम के ब्लॉक को ड्रॉप करने के बाद हमें क्या मिलेगा, यूजर का सारा डाटा, लाइक ईमेल आईडी चाहिए, उसका नेम चाहिए, उसका पासवर्ड चाहिए, रेफर कोड चाहिए, स्टेटस चाहिए। क्यों? अगर उसका ईमेल आईडी हमारे डाटाबेस में पहले से ही रहेगा तब हम क्या करेंगे, उसको लोकल डाटाबेस में स्टोर करके उसको होम स्क्रीन पे रिडायरेक्ट करेंगे। तो इसलिए मैंने ए वाला ब्लॉक यहाँ से ड्रॉप किया। फिर बाद में मैंने यहाँ पे सेम टेक्स्ट आपको यहाँ पे पेस्ट करना है जो आपने यहाँ पे यूज किया है। डबल क्लिक करके आपको यहाँ पे कॉपी करना है और आपको यहाँ पे पेस्ट करना है। सो, यहाँ पे फ्री प्लान में एयरटेबल बारह सौ रिकॉर्ड ऑफर करता है, तो इसलिए आपको यहाँ पे बारह सौ लिखना है, आपको यहाँ पे ज्वाइन करना है। फिर बाद में जो आपने इंडेक्स का वेरिएबल बनाया था तो यहाँ पे उसको कॉल करके यहाँ पे उसको सेट करना है वन पे। अब आपको जाना है एयरटेबल डाटाबेस के अंदर और एयरटेबल डाटाबेस के अंदर जाने के बाद आपको यहाँ पे ब्लॉक मिलेगा गॉट कॉलम का। सो आपको उसको ड्रैग करके यहाँ पे ड्रॉप कर लेना है। सो मैंने पहले से डाला है इसलिए मुझे एरर मिल रहा है। सो मैं क्या करूँगा, इसको डिलीट कर दूंगा। ओके, तो जब भी कॉलम गॉट मिलेगा तब क्या करना है, मुझे यहाँ पे if then की कंडीशन डालनी है। सो यहाँ पे मैं क्लिक करके if then का कंडीशन को यहाँ पे ड्रॉप कर दूंगा। फिर बाद में आपको यहाँ पे सेटिंग्स पे क्लिक करना है, क्योंकि हमें यहाँ पे चाहिए सात बार if then की कंडीशन। देख सकते हो यहाँ पे सात बार चाहिए, तो इसलिए मैं क्या करूँगा, यहाँ पे एल्स if को ड्रैग करूँगा और इसको सात बार ड्रॉप करूँगा, एक दो तीन चार पाँच छः सात। फिर बाद में मैं इसको ज्वाइन करूँगा। सो इस प्रकार से आप भी कर सकते हो। सो, पहले यहाँ पे मैंने क्या किया, सो, सबसे पहले मैं चेक करूँगा इंडेक्स। सो गेट इंडेक्स का ब्लॉक आपको यहाँ से मिल सकता है, गेट इंडेक्स वो आपको यहाँ पे डालना है और ए वाला लॉजिक में आपको मिलेगा और आपको यहाँ पे इंटीजर डालना है वन। ओके, then में आपको क्या डालना है, जो भी आपने ईमेल क्रिएट किया था अभी, ओके, जो भी आपने ईमेल का वेरिएबल यहाँ पे क्रिएट किया था, देखो यहाँ पे यहाँ पे जो भी आपने ईमेल फ्रॉम डाटाबेस का वेरिएबल क्रिएट किया था उसके अंदर आपको ईमेल का डाटा स्टोर करना है। फिर बाद में सेम आपको गेट कॉलम के ब्लॉक को यहाँ पे कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर लेना है और पेस्ट करने के बाद मैं इसको डिलीट करते हो करता हूँ। ओके, इसको भी डिलीट करता हूँ। तो जब भी गेट कॉलम करने के बाद आपको ईमेल के जगह यहाँ पे नेम डालना है। सो जो स्पेलिंग आपने यहाँ पे दी रहेगी नेम के लिए, वो सेम स्पेलिंग आपको यहाँ पे कॉपी करके पेस्ट कर लेनी है। यहाँ पे मैक्सिमम रिकॉर्ड बारह सौ ही रहेगा, क्योंकि फ्री प्लान में आपको बारह सौ रिकॉर्ड मिलते हैं और अगर आप पेड प्लान लेते हो तो आपको यहाँ पे उतने रिकॉर्ड्स यहाँ पे डालने पड़ेंगे। फिर बाद में आपको यहाँ पे सेट इंडेक्स का ब्लॉक रखना पड़ेगा। सो आपको यहाँ पे वेरिएबल पे क्लिक करना है, सेट का ब्लॉक पे क्लिक करना और आपको यहाँ पे सेट इंडेक्स का ब्लॉक देखने के लिए मिलेगा। सो उसको आपको ड्रैग करके यहाँ पे ड्रॉप कर लेना है और ड्रॉप कर लेने के बाद आपको यहाँ पे टू डायरेक्टली टाइप करके यहाँ पे आप वो भी कर सकते हो। ओके, इस प्रकार से करना आपको और सेम स्टेप आपको करना है और यहाँ से आपको नेम, फिर बाद में नेम के अंदर करना है, फिर इसको सेम कॉपी करके आपको यहाँ पे पेस्ट करना है और नेम के जगह यहाँ पे जो पासवर्ड में आपने स्पेलिंग दी रहेगी वो सेम स्पेलिंग आपको सेम स्पेलिंग आपको यहाँ पे डालनी है। अगर आप यहाँ पे पासवर्ड की जगह डबल डी भी डालोगे तब भी आपका यहाँ पे सिस्टम वर्क नहीं करेगा। ओके, ये चीज़ ध्यान में रखो। फिर बाद में आपको इंडेक्स को जीरो में सेट करना है। तो जब इंडेक्स जीरो सेट होगा तब यहाँ पे हमारा चीज वर्क होगा। एक तो लॉगिन होगी या रजिस्टर होगी। तो लॉगिन कब होगी, जब यूजर की ईमेल आईडी हमारे डाटाबेस में रहेगी तब। तो इसलिए मैं चेक कर रहा हूँ सबसे पहले यूजर की ईमेल आईडी हमारे डाटाबेस में है कि नहीं। तो जो ईमेल यूजर का हमने स्टोर किया था, यहाँ पे आपको पता है यहाँ पे हमने यूजर का ईमेल स्टोर किया था, सो वो ईमेल हम चेक कर रहे हैं हमारे डाटाबेस में है कि नहीं। सो इसलिए मैंने यहाँ पे is in listing, सो ये वाला ब्लॉक आपको कहाँ पे मिलेगा, ये वाला ब्लॉक आपको मिलेगा यहाँ पे। तो यहाँ से आप इसको ड्रॉप कर सकते हो। फिर बाद में आपको यहाँ पे डालना है ईमेल।
लिस्ट के अंदर आपको यहाँ पे डालना है email from database. Okay, so इस इस प्रकार से आप इसको यहाँ पे क्रिएट कर सकते हो। और आपको पता होगा if then की कंडीशन आपको कहाँ पे मिलेगी। जब भी जो भी ईमेल ईमेल फ्रॉम डाटाबेस के अंदर रहेगा, मतलब हमने क्या करना है, उसको लॉगिन करना है। सो, इसलिए एल्स के अंदर हम क्या करेंगे, सबसे पहले रेफर कोड जनरेट करेंगे। सो रेफर कोड जनरेट करने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे ज्वाइन ब्लॉक का यूज़ किया है। तो यहाँ पे ज्वाइन ब्लॉक आपको मिलेगा यहाँ पे, और यहाँ से आप ज्वाइन ब्लॉक ले सकते हो। फिर बाद में मैंने टेक्स्ट ब्लॉक का यूज़ करके बाद में मैंने यहाँ पे ए डाला, और फिर बाद में मैंने यहाँ पे रैंडम जनरेटर एक्सटेंशन का यूज़ करके यहाँ पे जाके ए वाला ब्लॉक यहाँ पे ड्रॉप किया। और ए वाला ब्लॉक ड्रॉप करने के बाद यहाँ पे मैं लेन डालूंगा पाँच की। सो ये वाली चीज़ मैंने यहाँ पे डालने के बाद मेरा यहाँ पे रेफर कोड जनरेट होगा। फिर बाद में जब भी रेफर कोड जनरेट होगा तब हम क्या करेंगे, यूजर बेस के अंदर जाके कॉल क्रिएट रो का ब्लॉक को यहाँ पे ड्रॉप करूंगा। सो कॉल क्रिएट रो का ब्लॉक ड्रॉप करने के बाद में यहाँ पे मेक अ लिस्ट का ब्लॉक यहाँ पे मिलेगा। सो उसको हमने यहाँ पे यूज करना है और सेम ब्लॉक हमने यहाँ पे भी यूज करना है। यहाँ पे मैं काउंट करूंगा कि मेरे यूजर बेस के अंदर, मेरे डाटाबेस के अंदर कितने कॉलम है। सो ये यहाँ पे है one two three four five six seven eight nine ten. तो इसलिए मैं क्या करूंगा, यहाँ पे टेन बार इसको ड्रॉप करूंगा। सो यह तीन बार हो गया। फिर बाद में मैं क्या करूंगा, यहाँ पे जितने कॉलम नेम रहेंगे उतने वैल्यूज हमने स्टोर करने हैं। सो इसलिए मैं इसको कॉपी करके यहाँ पे ड्रॉप कर दूंगा। जो भी कॉलम नेम मैंने यहाँ पे रखे थे वही मुझे लिखने हैं। सो यहाँ पे मैं नेम की जगह यहाँ पे नेम डालूंगा। सो सेम ईमेल की जगह मैं ईमेल डालूंगा। सो, यहाँ पे मैंने सारे कॉलम नेम एंटर किए हैं जो हमने यहाँ पे बनाए हुए थे, जैसे कि नेम था, ईमेल था, पासवर्ड था, रेफर कोड था, स्टेटस था। ओके, फिर बाद में यहाँ पे हमने वैल्यू प्रोवाइड करनी है। तो सबसे पहले इंडेक्स में क्या है, नेम। सो हमें नेम पे वैल्यू यहाँ पे प्रोवाइड कर, इसलिए मैंने यहाँ पे डिस्प्ले नेम का वेरिएबल यहाँ पे स्टोर किया। सो सेम आपको चीज़ें करने, फिर बाद में आपको get email, get password, get refer code, और यहाँ पे फिर बाद में आपको स्ट्रिंग में जाके यहाँ पे ट्रू टाइप करना है। फिर बाद में आपको यहाँ पे गेट यूजर आईडी वो वाला ब्लॉक आपको मिलेगा वन सिग्नल पुश के अंदर। यहाँ पे आप क्लिक करने के बाद गेट यूजर आईडी का आपको ब्लॉक मिलेगा। फिर बाद में आपको ग्लोबल कॉइन, जो हमने कॉइन्स यहाँ पे वेरिएबल यहाँ पे क्रिएट किया था उसको हमने ज्वाइन करना है। फिर बाद में आपको यहाँ पे नील एंटर करना है। फिर बाद में आपको यहाँ पे ज्वाइन ब्लॉक का यूज करके यहाँ पे आपको ज्वाइन ब्लॉक मिलेगा। सेम चीज आप यहाँ पे टाइप कर सकते हो। फिर बाद में यहाँ पे मैंने नो के ब्लॉक को यहाँ पे एंटर किया। सो जब भी रो क्रिएट होगी तब क्या होगा, तब सबसे पहले मैं लोडिंग का जो ये था तो उसको मैंने डिसमिस किया। सो ये आपको मिलेगा प्रोसीजर ब्लॉक के अंदर। फिर बाद में मैंने टाइनी डाटाबेस के अंदर वैल्यू को स्टोर किया। सो यहाँ पे मैं टाइनी डाटाबेस के अंदर जाऊंगा और टाइनी डाटाबेस के अंदर जाने के बाद स्टोर वैल्यू ब्लॉक को यहाँ से ड्रॉप करूंगा और नेम टैग के अंदर मैं जो भी डिस्प्ले नेम था उसको ड्रॉप करूंगा। तो सेम मैं ईमेल के लिए करूंगा, रेफर कोड के लिए करूंगा, बैलेंस के लिए करूंगा। और फिर बाद में मैंने स्नैक बार बताया कि welcome successfully register, और फिर बाद में मैंने रिडायरेक्ट किया होम स्क्रीन के ऊपर। फिर इसके बाद अगर यूज़र का ईमेल आईडी रहेगा हमारे डाटाबेस के अंदर तो फिर बाद में मैंने यहाँ पे फिर से एक ईमेल की कंडीशन डाली और यहाँ पे मैं चेक कर रहा हूँ कि उसका स्टेटस ट्रू है कि नहीं। यहाँ पे उसका स्टेटस मतलब उस ईमेल का स्टेटस ट्रू है कि नहीं, मतलब यूजर का अकाउंट ब्लॉक है या अनब्लॉक है। अगर ट्रू रहेगा मतलब यूजर का अकाउंट अच्छे से चल रहा है। ओके, तो इसलिए मैं चेक कर रहा हूँ, अगर स्टेटस इक्वल टू ट्रू रहेगा तो स्टेटस चेक करने के लिए मैं क्या करूँगा, सबसे पहले आपको सिलेक्ट लिस्ट आइटम का ब्लॉक यहाँ पे ड्रॉप करना पड़ेगा। सो ये वाला ब्लॉक आपको मिलेगा यहाँ पे जाके, यहाँ पे फिर लिस्ट के यहाँ पे आपको स्टेटस फ्रॉम डाटाबेस जो आपने यहाँ पे स्टोर किया था स्टेटस फ्रॉम डाटाबेस, आपको वो वाली चीज आपको यहाँ पे ड्रॉप कर लेनी है। सो, आपको वेरिएबल पे क्लिक करना है। वेरिएबल पे क्लिक करने के बाद आपको इसको ड्रॉप कर लेना है यहाँ पे, और यहाँ पे उसको सिलेक्ट कर सकते हो स्टेटस फ्रॉम डाटाबेस। अगर आपने वो वाला वेरिएबल नहीं बनाया होगा तो आपको ये सारे वेरिएबल आपको बनाने होंगे। तो ये पॉज करके ये वाले वेरिएबल आप बना लियो। ओके, फिर आप फिर बाद में आपको वो वाले वेरिएबल वहाँ पे सिलेक्ट करने के लिए मिलेगा। फिर बाद में आपको यहाँ पे इंडेक्स के अंदर एक इंडेक्स इन लिस्ट का ब्लॉक मिलेगा। सो वो कहाँ पे मिलेगा, आपको लिस्ट के अंदर ही मिलेगा। ये वाला ब्लॉक आपको यहाँ पे ड्रैग करके ड्रॉप कर लेना है। फिर बाद में आपको फिर से इसको कॉपी करके भी आप डायरेक्टली वेरिएबल को कॉल कर सकते हो। सो आपको यहाँ पे ईमेल सिलेक्ट कर लेना है और फिर बाद में यहाँ पे ईमेल फ्रॉम डाटाबेस आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। फिर बाद में लॉजिक में जाके ए वाले ब्लॉक को आपको यहाँ पे ड्रॉप करना है और ए वाले ब्लॉक को ड्रॉप करने के बाद आपको यहाँ पे ट्रू सेम स्पेलिंग आपको यहाँ पे लिखनी है, capital T R U E. Okay, फिर बाद में आपको क्या करना है, सो जब ये चीज़ होगी, अगर यूजर का अकाउंट अनब्लॉक रहेगा मतलब ब्लॉक नहीं रहेगा, तब हम टाइनी डाटाबेस के अंदर वैल्यू स्टोर करेंगे। नेम के अंदर नेम, ईमेल के अंदर ईमेल, रेफर कोड के अंदर रेफर कोड और बैलेंस के अंदर बैलेंस। और ये वाला ब्लॉक मैंने आपको बताया ही कि किस प्रकार से आप इसको कोड कर सकते हो। फिर बाद में मैं क्या करूँगा, सक्सेसफुली लॉगिन का स्नैक बार शो करके होम स्क्रीन पे उनके उन्हें रिडायरेक्ट करूँगा। अगर यूज़र का अकाउंट ब्लॉक रहेगा तब हम क्या करेंगे, उसे ब्लॉक स्क्रीन पे रिडायरेक्ट करेंगे। और ब्लॉक और अनब्लॉक के बारे में हमने स्क्रीन वन पर भी जाना था। ओके, किस इस प्रकार से आप गूगल साइन इन के ब्लॉक को कोड कर सकते हो। तो अभी मैं इसको डिलीट करता हूँ। सो जब भी यूजर कंटिन्यू बटन पे क्लिक करेगा, मतलब इस वाले बटन पे क्लिक करेगा, तब हम उसे रिडायरेक्ट करेंगे लॉगिन स्क्रीन के ऊपर। सो ओपन अनदर स्क्रीन का ब्लॉक आपको मिलेगा कंट्रोल ब्लॉक के अंदर। सो यहाँ पे आप ड्रैग करके उसे ड्रॉप कर सकते हो और यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे लॉगिन सिलेक्ट करना पड़ेगा। सो, फिर बाद में यहाँ पे जब भी यूज़र इंट्रो के स्क्रीन को बैक प्रेस करोगे, मतलब इंट्रो स्क्रीन पे यूज़र जब बैक का बटन प्रेस करेंगे, फिर बाद में हम क्या करेंगे, एप्लीकेशन को क्लोज करेंगे। सो क्लोज एप्लीकेशन का ब्लॉक हमें कहाँ पे मिलेगा, वो ब्लॉक हमें मिलेगा कंट्रोल के अंदर। यहाँ पे देख सकते हो आप, यहाँ पे क्लोज एप्लीकेशन का ब्लॉक मिल रहा है। सो आप यहाँ से क्लोज एप्लीकेशन कर सकते हो। सो किस इस प्रकार से हमारे इंट्रो स्क्रीन की कोडिंग यहाँ पे कंप्लीट हो चुकी है। सो अभी हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे कि किस प्रकार से हम रजिस्ट्रेशन इंप्लीमेंट कर सकते हैं हमारे earning एप्लीकेशन के अंदर। सो I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको इसकी प्रोजेक्ट फाइल चाहिए होगी तो आपको वो मिलेगी इस वाले वेबसाइट के ऊपर, उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और उसके साथ साथ अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और उसके साथ साथ वीडियो को शेयर भी कीजिए आपके दोस्तों के साथ, और रजिस्ट्रेशन के वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। Okay, so till then be happy, keep coding.